नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Rohitash yadav। बात करेंगे आज मार्केट इतना अच्छा चला उसके बाद तुरंत गिरा क्यों, उसका रीजन पूछ रहे हैं लोग, भाई आखिर ऐसा क्या हो गया कि मार्केट ऊपर गया और नीचे आ गया। और दूसरा टॉपिक रहेगा अपना, binance ने कुछ पेयर्स को डीलिस्ट किया है, तो प्लीज आप उनको भी जरा ध्यान से सुनिए और देखिए भी। पहले बात करते हैं कि आखिर मार्केट ऊपर जाके तुरंत गिरा क्यों, एक अच्छा खासा मोमेंटम बना क्यों, क्योंकि जो सबकी उम्मीद थी, जो सब चाह रहे थे वो हुआ भी। Powell ने वैसा ही किया, लेकिन वो कहते हैं Powell तो Powell है, अगर कुछ देना आता है तो तुरंत उसकी भसड़ फैलाना भी आता है, रायता फैलाना भी आता है, और वही Powell ने किया। अगर Powell की Speech सही रहती तो ये जो तुरंत हुआ ना, जो यू टर्न हुआ, वो बिल्कुल नहीं होता। यहां वो कहते हैं आग में घी किसने डाला, Elon Musk ने, वो भी बताते हैं। वीडियो इंपॉर्टेंट है, देखिएगा जरूर, अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं से आपस में सब लिंक है, इसी वजह से मार्केट गिरा भी। अब हुआ ये कि जैसे ही, अ, इंटरेस्ट रेट अनाउंस हुआ तो अच्छी खासी हरियाली आई, अचानक से 18,300 के ऊपर गया, अ, बीटीसी। और उसके देखिए जब ये अनाउंसमेंट हुआ उसके बाद एक Powell की Speech और होती है और ये सबको पता है, और Speech के आधार पे ही आगे की स्ट्रेटेजी जो है मार्केट अपनी तय करता है कि आगे क्या होना है। अब Speech में ही सारा खेल बिगाड़ दिया Powell ने। एक उधर गुड न्यूज दी, लेकिन Speech में उन्होंने वो कहते हैं कि अपनी सारी अंदर की भड़ास निकाली। तो अब उसमें उन्होंने बोल दिया साहब सीधा सीधा, देखिए साहब हमने इंटरेस्ट रेट कम जरूर किया है, लेकिन ये बिल्कुल नहीं है कि हम इसको आगे बढ़ाएंगे नहीं, हम 2023 में हो सकता है एग्रेसिवली और बढ़ाएं। तो अब जैसे ही ये बोला मार्केट ने वहीं से यू टर्न लेना शुरू कर दिया। नहीं नहीं, और भी आगे जो बोला वो और खतरनाक था। साफ साफ बोल दिया कि साहब ऐसा नहीं है कि यहां 50% बढ़ा है तो ऐसा कि आगे जाके अभी 25 हो जाएगा, बिल्कुल नहीं। आगे की स्ट्रेटेजी 2023 में तैयार होगी कि क्या करना है, इसको 75 पे ले जाना है या और एक पे ले जाना है। हमें इन-, अपना जो महंगाई है वो 2% पे लानी है, जो अभी सेव-, जो CPI डाटा 7.1 आया उसको 2 पे लेके आना है, सीधा सा हिसाब ये है। तो 2 पे लेके आना है। तो अब यहां पर दिक्कत वही होगी, या तो ये थोड़ा सा नेगेटिव नहीं बोलते, ये बोलते कि भाई ठीक है 50 है, आगे हो सकता है हम 50 ही रखेंगे या देखेंगे आगे जो भी सिचुएशन होगी। लेकिन जो ये बोल देना कि आप यहां बिल्कुल ये ना समझें कि यहां 50 हो गया तो आगे 25 होगा, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस यहीं से मार्केट ने अपना एक तरह से यू टर्न ले लिया कि यार Powell साहब तो कुछ और ही कह रहे हैं, यानी Powell साहब की 2023 की स्ट्रेटजी बिल्कुल अलग है। तो बस यहीं पर सारा का सारा रायता फैल गया, यहीं से मार्केट ने यू टर्न ले लिया। और उसके बाद तो फिर आप देखिए ना मार्केट आपके सामने है, एक अच्छा खासा थोड़ा सा, जबकि देखिए ऑल्ट कॉइन में उतना ज्यादा उछाल आ भी नहीं पाया था।
जितना आना चाहिए था उतना ओल्ड कॉइन में वहां तक नहीं आ पाया था, तब तक तो ये सारी भसड़ फैल गई। बीटीसी ये केवल ऐसा था जिसमें एक थोड़ा सा स्पाइक आना शुरू हुआ था। उसके देखिए बीटीसी अगर थोड़ा सा स्पाइक लेता तभी जाके आपके और ऑल्ट कॉइन स्पाइक लेते, लेकिन ये तो जब तक ये हो पाता तब तक तो ये सारी कहानी फिर से शुरू हो गई। तो Powell साहब की Speech ने सारे मार्केट को जहां से चला था वहीं पहुंचा दिया। तो फिलहाल आप ये कहो कि कोई बहुत जल्दी पॉजिटिविटी आने वाली है तो ऐसा भी नहीं है। अब देखते हैं और कितना टाइम लगता है। अब यहां पर दूसरा जो कहानी हो गई वो हो गई टेस्ला, Elon Musk। ये भी साहब अपने डिसीजन के लिए हमेशा कुछ ना कुछ चर्चा में रहते हैं। अब इन्होंने क्या करा है, अपने टेस्ला के 3.38 बिलियन डॉलर के शेयर ही बेच दिए। अब भाई Elon Musk जैसा इंसान यार शेयर बेचेगा तो कहीं ना कहीं मार्केट में फट जाएगा, मार्केट में एक पैनिक क्रिएट होगा। तो वही उधर यूएस मार्केट में भी पैनिक क्रिएट हुआ, तो वहां क्या हुआ, वहां शेयर मार्केट नीचे आ गए। भाई अपना बीटीसी या अपना cryptocurrency आखिर यूएस के शेयर मार्केट का मुंह देख के चलता है। भाई उनकी अगर मुंह दिखाई अच्छी होगी तो अपने बीटीसी की भी मुंह दिखाई अच्छी हो जाएगी। उनका शेयर मार्केट अगर नीचे जाएगा तो बीटीसी ऑटोमेटिकली नीचे जाएगा। वही हुआ उधर Elon Musk ने जैसे ही इतने ये 3.38 बिलियन डॉलर के अपने टेस्ला के शेयर बेचे, उधर मार्केट के डाउनफॉल आया, उधर उधर डाउनफॉल आया, तो इधर ये पहले ही Powell ने रायता फैला रखा था, ऊपर से एक झटका और ये आया। इन दो झटकों ने मार्केट जहां पर था वहीं पहुंचा दिया। तो साहब ये है अभी तक की सिचुएशन जो मार्केट डाउन की थी कि मार्केट डाउन क्यों आया। क्योंकि जो मैंने सुबह मॉर्निंग में वीडियो दिया उस पर ज्यादातर कमेंट ये थी कि सर जब हम जो चाह रहे थे वो चीज हो गई, फिर मार्केट को थोड़ा बहुत ऊपर रहना चाहिए था या 18 के ऊपर कहीं स्टेबल रहता, ये तो फिर से वहीं आ गया जहां से चला था। तो उसकी वजह Powell और Elon Musk का शेयर बेचना, ये दो अभी तक की मेन वजह हैं। बाकी और देखते हैं, अब दिन चढ़ता है तो उसके साथ धीरे धीरे और कोई चीजें निकल के आती हैं क्या, तो वो अपडेट आपको मैं बाद में दूंगा। अब आते हैं इधर binance. binance के साथ देखिए और जो चीज चल रही है वो तो एक अलग चीज है, लेकिन यहां पर एक 22 तारीख को और इन्होंने एक अनाउंसमेंट कर रखा है। 22 तारीख को ये कुछ पेयर्स को डीलिस्ट कर रहे हैं। मैं पेयर्स के नाम बताता हूं, M I T H U S D T pair, T R I B E B U S D pair, R E P U S D T pair और B T C S T B U S D pair. यानी कि ये चार पेयर ऐसे हैं जो binance अपने यहां से 22 तारीख को हटा देगा। यानी आप इसमें कोई भी ट्रेड या कोई भी और अपना लेन देन नहीं कर सकते। तो प्लीज आप देखिएगा, अगर इनमें किसी का भी इन्वेस्टमेंट है, आपके पास टाइम है अभी, या तो आप कन्वर्ट कीजिए या आप चाहो तो अपना विड्रॉ कर सकते हो, जैसा आपको ठीक लगे। मेरा काम तो आपको बताना कि binance पर ये पेयर डीलिस्ट हो रहे हैं, यानी कि खत्म किए जा रहे हैं। तो ये चार पेयर हैं, M I T H, T R I B E, R E P और B T C S T. ये कुछ टोकन हैं जो पेयर के रूप में binance से खत्म हो जाएंगे। तो ये कुछ अभी की वो करंट न्यूज हैं जो कहीं ना कहीं कहते हैं नेगेटिव ही रही, कुछ भी पॉजिटिव नहीं है इसमें।
भाई सीधी सी बात है, जो चीज़ पॉजिटिव है वो पॉजिटिव है, जो नेगेटिव है वो नेगेटिव है। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक रहा, जो हम कहते हैं जो एक तरह से बुना सकते थे, जिसको कैश करा सकते थे, point fifty basis interest rate, उसको Powell साहब ने दे के भी नहीं दिया। देखिए यही कहेंगे कि भाई कोई चीज दे के भी उन्होंने नहीं दी, उसकी वजह वही रही कि उनके बाद की जो स्पीच, अगर वो स्पीच में थोड़ा सा पॉजिटिव बोलते, या मैं ये कहता हूं आप गोल गोल जलेबी बना देते कि भाई कुछ घुमा फिरा के बोलते, लेकिन आपका स्पष्ट ये बोल देना कि भाई हमारा टारगेट है दो परसेंट पे लाना महंगाई को, तो भाई देखिए फिर वो कहीं ना कहीं ये सब होना ही था जो हुआ। तो अब जो भी होगा आगे नेक्स्ट अपडेट वो आपको जरूर देते हैं, लेकिन अभी करंट में तो यही एक अपडेट है जो आपके लिए जरूरी था, जो अभी इस सिचुएशन को इस हिसाब से हम समझ सकते हैं कि Elon Musk और, अ, Powell साहब, इन दोनों ने मिलकर कल की मार्केट का नाश कर दिया। तो जो भी है अब आ-, आगे देखते हैं क्या होता है। आगे फिर मैं आपके लिए एक इंपॉर्टेंट वीडियो होगा Shiba inu पर, अ, वही अपने दो बजे के आसपास, अ, अपने crazy crypto MINTOO चैनल पर, तो आप उसको जरूर देखिएगा क्योंकि लोग डिमांड कर रहे हैं सर Shiba inu में क्या हो रहा है, उसका रेट तो और ज़्यादा नीचे जा रहा है, तो वो भी बताता हूँ आखिर रेट क्यों जा रहा है। तो आप दो बजे crazy crypto MINTOO पर जरूर मिलते हैं। उसके बाद कि वो अपडेट जो क्या कहते हैं देने पड़े भाई, क्योंकि जब कमेंट ये थे कि भाई मार्केट गिरा क्यों, तो मार्केट गिरने की वजह भी बतानी पड़ेगी। तो वही कुछ अपडेट मैंने आपके सामने रखे और अब आगे जो भी अपडेट होगा वो भी आपको बताता हूं। तो चलिए फिर मिलते हैं डेढ़ में दो बजे crazy crypto MINTOO पर। नमस्कार।